नमस्कार आप देख रहा है BRG News दिन भर की कुछ एहम और खास ख़बरों के साथ BRG Newsroom में आप सब का स्वागत है ख़बरों का से सिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर 71 वे वन महत्सो का प्रारहम करवाते राजिके ग्रेमंती प्रदीप सी जाड़े जा ग्रीम गुजरात, क्लीम गुजरात के नारे को किया गया बुलन मुख्यमंत्रियों को कब से मिला राजिय में तीरंगा फैराने का अधिकार और कौन थे वो पहले मुख्यमंत्री जिसने तीरंगा लहराया जानकारी देती BRG News की खास रिपोर्ट रुपानी सरकार के चार साल पूरे होने पर मुख्यमंत्री सहरिविकास योजना में महानगर पालिका और नगर पालिका को मिले 1000 करोड रुपे 99.5 करोड बड़ोदा महानगर पालिका समय चार नगर पालिकाओ को मिले 4.5 करोड रुपे अब देखते हैं खबरे विस्तार से राजी के ग्रे मंत्री प्रदीपसी जाड़ेजा की और से आज 71 वन महोट सव का प्रारम करवाया गया ग्रीन गुजरात क्लीन गुजरात के नारे को बुलंद करते हुए ग्रे मंत्री की और से किसानों को सम्मानित भी किया गया ग्रे राज्य मंत्री प्रदीफसी जाड़ेजा ने आज 81 वे वन महत्सव का आरम करवाया। करजन तालुका के कंडारी गाउं में स्वामी नारण गुरुकुल परिसर में बोर्षली के पोधे को लगा कर वन महत्सव की शुरुवात की गई। ग्रीन गुजरात का सपना साका करने में वन महत्सव योजना का बड़ा हिस्सा माना जा रहा है। तब आज जिला कलेक्टर समेट विदायोकों की उपस्तिती में राज्य के ग्रेम मंत्री ने वन महत्सव का आरम करवाया। इस मौके पर खेतों में पोधे लगा के और व्रिक्षा रोपन का उम्दा कार्य करने वाले किसानों को सम्मानित भी किया गया। वन महत्सव में बड़ोदा जिला वन विभा की और से चौबीस लाग से जादा व्रुक्ष लगाने का काम बीते सालों में किया गया है। तब इस साल के वन महत्सव का आज से आरम हो चुका है। समग्र राज्यनी अंदर दर वर्षे जेम वन महत्सव उजवाई से तैम चालू वर्षे इको तेरमों वन महत्सव बड़ोदा जिला नो करजनी अंदर आजे उजवानों राजे सरकार द्वारा नेने करवामा आवे तो जेना भाग स्वरुपे आजनू आव रुक्षा रुपण नो कारेकरम राखवामा आवे शे। आजना दिवसे माने मुख्यमंत्री सी विजेभई रुपणी ने पोताना चार वर्ष पून थाए शे। आने जेमना नेत्रुतों मा गुजरात वान फास्ट्रेक फटा फट नेनाई लईने मान्य नरेंद्रभई मोधी ए गुजरात ना विकास नी जे प्रक्रिया आरंभी हती। ये प्रक्रियाने आगल नहीं जवामा एमने पन एमना मंत्री मंदड़े जे योगदान आप्यूँछे ए सवने रदैपुर्वक ना हार्दिक अभिननद नापूछू। कोरोनाना आ संक्रमन काल नी अंदर पान गुजरात सरकारे मान्य बुख्यमंत्री सी विजे भईरुपाणी ना नेतरुट्वा इठाल समग्रभ प्रसासने अने कोरोना वारियर से ये उत्तम प्रकार्नी कामदीरी करी छे। जेना कारणे कोरोनाना संक्रमन ने अठकावा मा नाथवा मा अपने सपल रहा ची और आगामी दिश्तों मा पान अटलीज सावचे थी वच्चे अन लॉक्डाउन नी तमाम समस्या तमाम सुचनाओनू पालन करी ने कोरोना थी संक्रमी थता लोकों ने बच्चा विए ये आजना दिश्ते संगने अप्विल करूए की गई राजी के ग्रहमंती प्रदीप सी जाड़े जा आज बड़ोदा पहुंचे जहां उन्होंने जिला कलेक्टर कार्याले पे धारसभा हॉल में विधायक और बड़ोदा के आला नेताओं के साथ बैठक की आज रूपानी सरकार के चार साल पूरे होने का उमंग भी भा रचम्ता के बड़ोदा महानगर पालीका को 99.5 प्रदीप सी जाड़े जाके हाथों से दिए गए ते साथ ही में कोरोना महामारी के चलते अकस्त में आने वाले सmaybe wonders. कोहारो के सार्वजनिक आयोजन पे प्रतिबन की गोशना भी ग्रे राज्य मंत्री ने की थी आजे नरेंद्र भाई बोदी जारे गुजरातना मुख्यमंत्री हता ए वकती सरू करेली विकासनी आ प्रक्रिया पटापट नीलेयों करीने गुजरातों फास तेकना माध्यम थी मान्या उख्यमंत्रिये नायब उख्यमंत्रिये के गुजरात्मा विकास ने अगर लई जवामा योगदान आकुछे इस बदल मुँ आजना दिवसे में खुब-खुब अभीन्दन आपूछू आजे स्वनिन जन्ती उक्यमंतरी सहरी विकास योजनाना वाज्यब थी जारे गुजरात मां 50 टका करता वधारे लोगो नगर पाली का ने महानगर पाली का नी अंदर वसे छे तो आ नगरपाली का महानगरपाली का आपनु नगर आपनु सहर सुन्दर नगर बने गंद की मुक्त नगर बने अने इंफ्रास्ट्रक्चर नी पाया नी नल, गटर, पाणी, विजडी, सफाई नी पूर्ती सुविधा मने एना माटे राजनी नगरपाली का महानगरपाली का आउने रुपिया एक हजार करोड रुपिया आजे आपवामा आव्या जेमा वड़ोद्रा महानगरपाली का ना विकास माटे रुपिया नववाणू पॉइंट पाच करोड रुपिया अने वड़ोद्रा जिल्लामा आवेली चार नगरपाली काओने साड़ा चार करोड उपरान वड़ोदरा जोननी अंदर जे नगरपालिकाओ आवे नीछे ए नगरपालिकाओ ने वड़ोदरा महानगरपालिका सही एकसो ने अठियावीस करोड रुपिया नी मात पर रकम आ नाना नगरों ने महानगरों ना विकास माटे आपी ने आजे जे चार वस्नों एमनों कार्यकार पूर थरो छे और आगामी दिर्सों माँ आ नगरपालीका ने महानगरपालीका माँ तम व्यवस्ता उभी थाए ते माटे नी आजे एक कार्यकरम ना माध्यम थी राजे सरका द्वारा मदद करवा माँ आवी छे आगावी दिवसो मां त्यारे विवित प्रकार्ना तहवारो आवेचे त्यारे भादर्वी उनमना मेडाना पद यात्राना संगना आगेवानों विवित सिवाकेंपना आगेवानों गणपती युवक मंदर और विशर्जन मंदरना विवित आगेवानों सरकार समक्स इवी रजुवात करी के कोरोना ना संक्रमन ना महाकार्णी अंदर अमारी इवी लागनी छे के आ प्रकार्णा संगो केम्पो के कुईपन प्रकार्णा विशर्जनी सुभायात्रा ना कारिक्रमो क्यो राज्यनी अंदर थसे तो एना कारणे कोरोना ना संक्रमन मधसे इटले आ सीवाकेम प्धियात्रा ने विवीत युवक मंडलों द्वारा राज्यसरकार समक्स करेरी रजुवात ना अधार उपन तेमने अमने इवी रजुवात करी कि आ वखते आना कारणे आना उपन प्रतिबंध मुखो जोई अने राज्यसरकार पड़ माने छे के आपनने कोरोनाना संक्रमणनी आ चेन तोड़वा मा आज सुधी मा करेलू लौकडाउन औने आज सुधी मा करेला अनलौक नी जुदी सुचनाओना कारणे प्रसाशननी कड़काई अने एना पालनना कारणे आपने राजेली अंदर एक कोरोनाना संक्रमणने अठकावा माटे एना भूत्यू आग घटाडवा माटे आपने सभर्दा मडी छे प्रतु आमा संक्रमणनी अंदर वधारो नो थाए तेटा माटे अने अभिविद मंड़ोंगे करेली रजुआतना आधारे मानव जिदगी ये सवथी अगत्य नी छे एना कारणे आ रजुआतोंने लक्षमा लईने राज्य सरकार द्वारा इवो निणे करवा माँ आवे छे आगामी आ अगस्ट महिना दर्म्यान जेतला तेहवारो छे एमा कोईपन प्रकार नी सुभा यात्रा लोक मेडा पद यात्रा के ताजिया ताजिया ना जे जुलूस जे ए जुलूस अथवा सुभा यात्रा स्वरुप्वे जे भूर्ती विशजन नी यात्रा निकड़े ज देखते ए तमाम प्रकार नी जाहेर उजयमनी बंद करवा माटे नो राज्य सरकार द्वारा निने लिवा मालोशन। अम्बा जीमा ज्या तीस लाट करता वधारे लुको आवे छे एवा भादर्वी उनम नो मेळो औने दाजिया जुलूस अ कोईपल प्रकार नी प्रवुरुत्ती औने एना उप्वर अ विविद मंड़ोय औने लुको नी जान बच्चावा माटे जिन्दगी बच्चावा म माटे एना उपर प्रतिबन माटे नो राजियो सरकार द्वारा लिड़े करो जी 15 अगस याने की स्वातंतर दिन पर राज्य के मुख्यमंत्रियों को कब से तिरंगा लहराने का अधिकार मिला और कौन थे वो पहले मुख्यमंत्री जिनोंने 15 अगस याने की स्वातंतर दिन को तिरंगा लहराया था ये पूरी जानकारी देती एक विशेश बियार जी न्यूज की रिपोर्ट आप देखिए ये खबर कुछ जानकारी देने वाली है जिसमें हम आपको बताएंगे कि देश में राज्य के मुख्यमंत्रियों को तिरंगा जंडा लहराने का अधिकार कब मिला और वो कौन से पहले मुख्यमंत्री थे जिनोंने तिरंगा स्वातंतर दिन पे लहराया था जी हाँ आजादी से लेकर साल 1974 तक जब भी गंटंतर दिवसाता तब दिल्ली में राष्टपती जंडा लहराते थे और राज्य में राज्यपाल तिरंगा फेराते थे जबकि स्वातंत्र दिन पे दिल्ली में प्रधान मंत्री तिरंगा लहराते थे और राजियों में राज जिपाल के पास ही तिरंगा फहराने का अधिकार था लेकिन फरवरी 1974 में दक्षिन भारत की एक नेता ने ततकालीन प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी से इस नियम को बदलने की मांग की और वो नेता थे एम करुणा निधी जो उस वक्त आमिलनाडू के मुख्य मंत्री थे उन्होंने इंदिरा गांधी से कहा कि स्वतंत्रता दीन पे जैसे दिल्ली में प्रधान मंत्री तिरंगा लहराते हैं वैसे ही राजियों में मुख्य मंत्री को तिरंगा लहराने का अधिकार मिलना चाहिए करुणा निती की सिफारिशो के आधार पर ही राज्यों को जादा अधिकार देने की मांग भी उठी ठी तब इंदिरा गांधी ने एम करुणा निती की इस मांग को माना था और जुलाई में केंद्र सरकार की और से एक आदेश जारी किया गया कि गंतंत्र दिवस पर राज्यों में राज्य पाल तीरंगा लहराएंगे जबकि स्वातंत्र दिन पे राज्यों के मुख्यमंत्री तीरंगा फहराएंगे और आखिरकार 15 अगस 1974 को तामिल नाडू की राजधानी चिन्नई में सेंट जोर्ज किले में जो तीरंगा लहराया गया उसे राज्य के मुख्यमंत्री एम करुणा निधी ने फहराया था और उसके बाद हर साल स्वतंत्रता दिन पे राज्य के मुख्यमंत्री ही राज्य में तीरंगा लहराते हैं खबरों का सिलसिला यूही जारी रहेगा पर उससे पहले लिंगे कॉमर्शल ब्रेक तो देखते रहिए बी आर जी नियूज टर शी नियो जारी अजिज बीदाना के तो पिलिए है स्वाइब में लगो ही नियुजंग्ट पन से बीकांजर के लेगा कि तो ये है वया झाल रही है सब्सक्ने डिप aurait arrinारा अजिता नियुजंग्ट रही बीकalnya, आख पनारा przyszके थी उती है जावे है इतand वे ह। कर दो कर दो ब्रेक के बाद फिर से आप सब का स्वागत है बड़ोदा शहर के सरकीट हाउस में आम आदमी पार्टी की और से पत्रकार परिशद आयवजित की गई थी जिसमें बड़ोदा शहर जिले में 25 नए सदस्य आम आदमी पार्टी में जुड़े थे जिनको नियुक्ती पत्र इस पत्रकार परिशद में दी गई थे बड़ोदा शिले में आम आदमी पार्टी में आज 25 नए सदस्य जुड़े थे सरकीट हाउस में इसकी पत्रकार परिशद आयवजित की गई जिसमें सभी 25 सदस्यों को नियूकती पत्र दिये गए थे सीनो डभोई जैसे बड़ोदा जिले के तालूकाओं में प्रमूख उप्रमूख समित कारेकारी कमिटी की रचना आमादमी पार्टी बड़ोदा की और से की गए थी जबकि सिक्सा, स्वास्त और बेरोजगारी जैसे मुद्दो पर सरकार के सामने लड़ने की बाद भी इस पत्रकार परिशद में की गई इस पत्रकार परिशद में आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता कीरण बेनाचार्य और प्रदेश संगठन महामंत्री अर्जुन भाई राठवा उपस्तित रहे थे और उनकी ही अगवाई में ये नियुक्ति पत्र दिये गए थे और मिभाने की पार्टी संतरी अर्जुन फाक्रेश प्रदेश स्लेश में लुगत उर्री पत्र के सा अगवारी में सुघ ये नियुक्तिन रहा उन ओमनी . ऐमा यह अलग अलग तालूका चे करजण, पादरा सीनोर, डभोई, वागोडिया, बडडरा, ग्राम्यव गुजरात राज योग बॉड की और से बड़ोदा शहर के चार योग गुरूओं को सर्टिफिकेट से नवाजा गया है गुजरात राज योग बॉड की और से बड़ोदा के चार योग गुरूओं को सर्टिफिकेट से नवाजा गया है कोरोना काल में ओनलाइन योग शेशन के जरिये नागरिकों में रोग प्रतिरोदक शक्ती बढ़ाने की कोशिश की गई थी जिसमें बड़ोदा से भी योग साधकों ने हिस्सा लिया था वहीं चुनिंदा साधकों को शिविर में हिस्सा लिने का भी मौका मिला था जिसमें से चार योग कोच को सर्टिफिकेट दिये गए हैं ये सभी कोच बड़ोदा में करीबन 45-50 योग ट्रेनरों को ट्रेनिंग दे रहे हैं जिसे योग को अपने जीवन शैली में सभी नागरीक अपनाए ऐसा खयाल जन जन तक पहुचाना चाते हैं साथ हैं ये साथिफिकेट टोटल अत्यारे 20 जन ने साथिफिकेट में अपने योग कोच चार चे आने बदा ना त्रण त्रन चार चार योग ट्रेनरों ये ट्रेनिंग अनलाइन अमें लोको जे सिखवाड येशे क्लासिस ए अने ए सीवाई अमें घांदी नगर मा जाई अने त्रोण दीवस नो जे प्रोग्राम करियो तो योग कोच नो एमाशी भी रटेन करी दी अनने त्यार पच्चे आमें बरोड़ा आवी नहीं बदा जेटला पन योग ट्रेनर्स हाता हमारा अंडर मा मिनिमम फॉर्टी फाइव टू फिफ्टी लोकों ने अमें लोकों ट्रेना करियो छे संयूक्त कामदार समीती के और से प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी को जिला कलेक्टर के जरिये आवेदन दिया गया जिसमें केंद्र और राज्य सरकार की और से जो नई कामदार नीती लागू की गई है उसमें कामदारों को अन्याई हो रहे होने का हवाला दिया गया लॉकडाउन से लेकर आज दिन तक कुरोना के चलते कई कामदारों को दोहरी मार जिलनी पड़ी है कमपनी की ओर से वेतन समेत रोजगारी से बरखास करने की धमकियां कामदारों को मिल रही है जबकि कोरोना वारियर्स के तोर पर जो कामदार काम कर रहे हैं उनको जरूरी सुरक्षा शाधन और स्वास्त योजनाओं से अलिप्त रखा जा रहा है तब आज कामदारों के हीटों की रक्षा के लिए आवाज उठाई गए थी और लगातार तीन दिन तक आंदोलन और हर्ताल करने की गोश्रा भी की गए थी आप जानों छो के केंदर सरकार और राज्य सरकारों द्वारा कामदार विरोधी नीने वो लई लिदेला चे जयमके लोकडाउन नी अंदर कामदारों ना जे काईदाओ हता ए राज्य सरकारों जाते चेंज करे जीना करने कामदारों पर अत्याचार थेरी हो साथे-साथे लोकडाउन नी अंदर जे प्रकारे आमने सुविधाओ मड़ी ये नी जाहरात करवा माये सौती महत्वनी बाबत के केंद्र सरकार द्वारा जाहिर साहोसों ने खांगी करण करवा थी समगर देशना कामदारों और प्रजाओ पर खूब मोटी विप्रीत असर पड़ से अने आमाटे अखा देशना तमाम ट्रेड उनियोनों भेगा थे एक संयूक्त उनियन द्वारा आजे अमें वड़ा परदानने आवेदन पत्रा आपी छे अने आ तमाम मुद्दाओ बाबते तातकालिक निने लेवा मावे तरण दीवसना समगर देश मा तमाम यूनियोनों ये संयूक्त हरतानू आयोजन करवा मावी छे जे मा नवमी तारीके जेल बेरो आधोलन पर थाई शके छे आब अबते में आवेदन पत्रा आपी घट्टू करवानी विननती करी छे खबरों का सिलसिला यूही जारी रहेगा पर उससे पहले लिंगे कॉमर्शल ब्रेक तो देखते रहिए बियार जी नियूज बियार जी ग्रूप आप सेख़शये लिप्रणाराब्चाट और यूही जा विवासाइब हो यूही जादा भूही जाल Commission ब्रेक के बाद फिर से आप सब का स्वागत है LMB कंपनी की स्रेनों लिमिटेड कंपनी के मुख्य गेट के सामने आज करीबन 150 कामदार वीरोध प्रदर्शन और हर्ताल पर उतरे थे इन सभी कामदारों को एक नवंबर से काम से निलंबित किये जाने की नोटीस आज कंपनी के और से दी गई जिसको लेकर इन सभी ने भीरोध प्रदर्शन किया LMB ग्रूप की स्रेनों लिमिटेड के 150 कामदारों ने आज हरताल की थी कामदारों का कहना है कि बीते तीन महिनों से कंपनी प्रसाशन उन्हें लगातार परिशान कर रहा है जबकि आज 150 कामदारों को एक नवंबर से बरखास किये जाने की नोटीस दे दी गई है दो साल से वेतन बड़ोतरी समेत की मांगों के साथ ये सभी कामदार अपना काम किये जा रहे थे तब आज अचानक 150 कामदारों की बरखास्तगी की नोटीस से इन सभी कामदारों में हलचल मच गई पना की बरखास्तगी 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 नोटीस से इन स्थी से अचानक गई परिस्थिती मां लोगडाउन नो फाइदों लईने आ लोगों कामदारों ने छूटा करवानी पेरवी करी रहा चे अने खरेखर तो आजे एमने सु कर्यू कि तीस साथ बेहजार वीस ना रोज कुल एकसो पचास कामदारों ने तमने पहली नवेंबर बेहजार वीस ती छू करने भी पैसा आप या जे अवे ए वक्ते एलों को एक बाजु दान करें जे अन्हें आब जो आ कामदारों ने बेके पांच करोर रुप्या ने वियार्स ना पैसा भी आपाए तैयारी नजी यह पईसा सरकाने दान तरीके आपे जे यह त्यर्या कामदारों पासे ती करने वाली कंपनी के पास गरीब कामदारों को देने के लिए वेतन के पैसे नहीं है ये बात कैसे मानी जाए तब आज 150 कामदारों ने कंपनी गेट के बाहर हला बोल और नारे बाजी की थी गुजरी ते इमनी वेदना चे अमारी समक्स रजू करी कि अमने रातो रात चुटा करी दिवा माविया अवे गुजरा सरकारे विचार करवानी जरूर छे एक बाजू तमें कंपनी पासे ती अग्यार करों रूपया डोनेसन लो चो और बीजी बाजू कंपनी ना एम्पल पारी नथी आपी सकता तो मैं कोई आर्थिक सहाई नथी करी सकता अन्या कामदार हो जे 50-50-50-50-50 वर्षी कंपनी मा काम करी होई जेने एक कंपनी ना एक काम नो अनुगव होई आजे तमें चुटा कर दे से तेने रोजगारी को अनाल से सरकार एको यह वी वेस्ता करी जे चुटा करी न है तामारों काइदो बाता उसर बीजी न हैंने बेरोजगार बनाई दो ना धी सकता तो बेरोजगार बनाओनाद किया न आज कामदार हो जो मृचवें पनाने जा मृट्थ सानधी कंपनी नोisi ना कमपनी काइदों लाए जे पर्थी सरकार कंपनी ना मालिक ने कामदार नी वच्चे नी गैप मोटी करी रहा जे अने आ वड़ोत्रा से नी समगर गुज्रायत माटे बहु गंभीर प्रस्टना जे कांगे जो कंपनी अवरीत छुटा करी देसे तो आ कामदारों ने रोजगारी लेव जिले में साल 2020-21 के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना को 100 प्रतिशत लागू करने रण नीती तैयार की गई है जिला कलेक्टर मनोज कोठारी की अगवाई में टास्क फोर्स की समिक सा बैठक आयोजित हुई थी नर्मदा जिले में कलेक्टर मनोज कोठारी की अगवाई में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुहिम के तहट टास्क फोर्स समीती से समीक सा बैठक आयोजित की गई जिसमें नर्मदा जिले में स्त्री जाती जन्म प्रतिशत में बढ़ोतरी समें बेटियों में माध्यमि पढ़ाओ योजना की 100% सफलताहेतू एक्शन प्लान तैयार किया गया है जिसमें साल 2021 के लिए टास्क फोर्स समिती से विस्तुरुच चर्चा जिला कलेक्टर ने की थी जबकि नर्मदा जिले में स्त्री जन्मदर में बढ़ोतरी के साथ इस कानून का उलंगन करने वालों के साथ सकती बरतने की हिदायत भी जिला कलेक्टर मनोच कोठारी ने दी थी परम पुजय गोस्वामी 108 स्री इंदीरा बेटी जी महोदया श्री का बया सिवा प्रागट यदिनाज है जिसके उपलक्स में मांजल पूर वरजदा माध्यात्मीक संकुल पे श्वास्त स्रीसर से जुड़े कोरोना वारियर्स को 500 पीपी किट वितरित की गई थी शहर के वरजदा माध्यात्मीक संकुल में परम पुजय गोस्वामी 108 स्री इंदीरा बेटी जी महोदया श्री के 82 प्रागट यदिन को सामाजिक सेवा के जरिये मनाय गया था विवायों की और से सेवा संकल्प के तहद कोरोना वारियर्स के रूप में कार्य करते स्वास्त कर्मियों को पीपी कीट वितरित की गई थी साथ में पेरा मेडिकल स्टाफ को भी पीपी कीट दी गई थी परम पुझ्य वैश्णवाचारिय व्रजराज महोदेजी के हाथों से सिवा कार्या आज किया गया था नरहरी आरोग्य केंडर के कोरोना वारियर्स को 500 पीपी कीट दी गई कोरोना महामारी अब दिन बदिन बड़ोदा शहर में बढ़ती जा रही है तब स्वास्थ और मेडिकल शेत्र के कोरोना वारियर्स की जिम्मेदारी भी बढ़ती जा रही है तब विवायों की और से पुझ्य दीदी के प्रागट दिन पे समात सिवा के जरिये स्वास्थ सिवा का कार्य किया गया था मित्य लिलास्थ परम पुझियर श्वी इंदरा बिटी जी महोदयाशी पुझ्नियाशी जीजी जेव समगर विश्व माटे करुना मुर्ती प्रेम मुर्ती त्याग मुर्ती वात्सल्य मुर्ती छे अमारा मात्र तुल्ली जेमनी हमेशा अमारो उपर विशेश पुर्पा रही विशेश प्रेम रही अने आजे जारेमना ब्यासी मा प्रागत्य उच्छवनी रजदाम अध्यात्मिक संकूल खाते पुझवनी करी रहाची त्यारे वड़ोदरा ना अंदर व्रजदाम अध्यात्मिक संकूल और नरर्य आदरोग के केंद्र एना माध्यम थे वड़ोदरा नी जनता ने एक बहुझ अनमोल भेट एक प्रदान थेच आजे वल्ला फाउंडेशन ट्रस्ट द्वारा नरर्य आरोग के केंद्र ने 500 पीपी किट्स नुए यां पुझनियाशी जीजिना जन्मोस्व प्रसंगे वित्रण करवा माँ आव्यू छे माने खुबज आनन्द छे कि जे रिते व्रद्धाम आध्यात्मिक संकुल मा अमारा मुरब्वी सन्मान्निय पुझनियाशी जीजिना जमना हस्तेवा सर्मिष्टा बेन वकीलना साथे रहिने बधा सिवाबावी ट्रस्टीयो तान मन धन्तिया संकुलने समर्पीच छे अने ज़ विते नरडी आरोग्य केंद्र ना अंदर अमारा मैनेजिंग ट्रस्टी आशीश भाई ना साथे अमारा डप्तर दर्शन भाई अनुज भाई वगेरे जिटला पन बदा ट्रस्टीयो चे एपन खुब सारी रिते निस्वार्ध सेवाओ बजावी रयाचे आ बदाज ट्रस्टीयो ना साथ सकार थी आ बन्ने संस्थाओ वड़ोदरा शेहर ना जन्तानी सेवामा हमेशा माटे कारे रच्चे आजना जीजी ना आप रागट्टे उत्सो प्रसंगे पड़ोदरा ना रत्न समान समाज स्रिष्टियो वा डॉक्टर दर्शन भाई बैंकर नुपन विशेश एमनी सेवाव बदल आईया आजे एमनु सन्मान करवामा आवियू चे आजे ठाकुजी ना सुखार थे कमल तल खबरों का सिलसिला खत्म करने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर 71 वे वन महत्सो का प्रारम करवाते राज्य के ग्रेमंती प्रदीप सी जाड़े जा ग्रीन गुजरात क्लीन गुजरात के नारे को किया गया बुलन मुख्यमंत्रियों को कब से मिला राज्य में तीरंगा फैराने का अधिकार और कौन थे वो पहले मुख्यमंत्री जिसने तीरंगा लहराया जानकारी देती बियार्जी न्यूस की खास रिपोर्ट रुपानी सरकार के चार साल पूरे होने पर मुख्यमंत्री सहरी विकास योजना में महानगर पालिका और नगर पालिका को मिले एक हजार करोड रुपे 99.5 करोड बड़ोदा महानगरपाली का समय चार नगरपाली काओ को मिले 4.5 करोड रुपे ये थी अब तक की खबरे कल नई खबरों के साथ फिर से उपस्तित होंगे तब तक बियार जी नियूस की पूरी टीम को इजाज़त दीजिए नमस्कार